बुद्ध कहते हैं जितना भी मैंने जाना है उसरफ ऐसे ही है जैसे प्रत्वी मेंसे कोई एक कण को मैंने जान लिया हो यह अनन्त को यह परमेश्वर को कोई नहीं जान पाया है यह अनन्त है अखंड है, अचेद है, अबेद है अद्वैतम अच्चुतम अनाधिम अनंत रूपम आध्याम पुरान पुरुशं नवयोवनंच वेदेशु दुरलभं अधुरलभं आत्म भाग्तो गुविंदमादि पुरुशं तमावं भयामी वेदेशु दुरलभं उन्हें जानने के लिए चलोगे तो कभी नहीं जान पाओगे शुदुरलभं वेदेशु दुरलभं आत्म भाग्तो लेए आत्म भाग्तो यानि जो बगवान के परम प्रेमी भाग्त हैं अर्जुन जैसे उदव जैसे प्रलाज महाराज जैसे धुरु महाराज जैसे अधुरलभ उनके लिए अधुरलभ है उनको भाग्वान को समझ पाना बड़ा सरल है क्यों प्रेम आत्म भक्तों क्योंकि प्रेम ही भक्ते है प्रेम बड़ी चीज़ है प्रेम से ही परमीश्र को जाना जा सकता है और कोई कारण नहीं है कि शास्त्रों से ज्यान से ज्यान से जानने की कोशिश करी तो व्यर्थ हो जागा भगवान को तो प्रेम से ही जाना जा सकता है प्रेम को ही भक्ती कहा है भक्ती विलोच नेन प्रेमान्यन चुरिता भक्ती विलोच नेन भक्ती बरे नेत्र होनी चाहिए भक्ती के चक्षु होनी चाहिए प्रेम के चक्षु तब उनकी पहचान होती है जल्दी से पहचान होती है फिर वो जर्रे जर्रे में नजर आते हैं जर्रे जर्रे में है जांकी भगवान की किसी आँख वाले ने इसकी पहचान की वो छोटी छोटी चिडियों में भी वो ही बसा हुआ है फूलों में उसी की गंद है सुर्ये में उनीका प्रकाश है जल स्रोतों में जल में स्वाद वोई है अगनी के रूप वोई है वायू के इसपर्ष वोई है आकाश में जो शब्द गुंसता है वो स्वेम भगवान ही है ये भगवान के कलाएं हैं बिभूतियां है भगवान ने कहा कि वेदों में रिगवेद में हूँ लिए कभी हम यह उठा के नहीं देखते है जल स्रोतों में गंगा में हूँ आज वेग्यानी के इस नतीजे पर पहुँचे है कि संसार के जितनी भी नदियां है उनसे 25 गुणा अधिक ऑक्सीजन गंगा के जल में है इसलिए उसका महत्व है ये विदेश के वेश्टन कंट्रीज के वेग्यान साइन्टिस्ट ने इस बात को प्रूफ किया है लेकिन हमारे शास्त्र अनाधिकाल से कहते चले आ रहे हैं कि गंगा बगवान विश्णु के चर्णों का धोया हुआ जो चर्णा मृत है वो जल है जो ब्रह्मा जी ने अपने कमंडल में रखा था और भागीरत के प्रार्थना करने पर उस में से कमंडल में से एक धार जमीन प्राही वो गंगा है उसका मैत तो है साइन्टिस्ट तो इस चीज को नहीं पहचान सकेंगे जान सकेंगे लिए उन्होंने जो अपनी यंत्रों से जो खोजबीन की है उन्होंने पाया कि विश्व में जितनी भी नदिया है उनसे 25 गुना अधिक ऑक्सीजन जीने की शक्ती गंगा के जल में है इसलिए गंगा जल का बड़ा महत है और जब आदमी शरीर त्यागता है तो गंगा जल उसको एक टपका डाल दो तो तुरंति विश्व बगवान की याद करता है कि विश्व के चर्णों से आई हुई है उसकी परमगती हो जाती है अंतमतास हो गता बगवान की याद करती हुए शरीर छोड़िया है तो धन हो जाता है उप्राणी अब ब्यास करेंगे जीवन भर तभी भगवान की अंत समय में याद आती है और अंत समय में याद बनी रही भगवान की तो निश्चित रूप से आप भगवान के धाम के वासी बन सकते हैं बैकुंठ के वासी बन सकते हैं केवल कहने मातर से नहीं कि पिता जी का स्वरगवास हो गया या वैकुंट सिदार गए कहने से नहीं कहने से काम नहीं चलता ओता आत्मा को तसलिद देने के लिए बोलते हैं या उनको गए हुए प्राणी का सम्मान करने के लिए बोलते हैं ऐसे सीधा नहीं बोलते कि मेरा बाप मर गया बोलते हैं स्वर्गवास हो गया चिठियों में लिखते हैं पिता जी का स्वर्गवास हो गया है फलानी दिन बारुआ है जरूर पदारना हरी कृष्ण हरी कृष्ण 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 हरी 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 राम हरी राम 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 हरी हरी ये परम रह्ष्मई महा मंत्र भगवान को रिजाने का इसके नामों का जिन्होंने आस्वादन किया है उनको ये प्रभाव मालूम है ये हमारी आत्मा को, हमारी भावना को निखारने के लिए भूट बलशाली मंत्र है क्योंकि स्वैम भगवान की पवित्र नाम इसमें है Holy Names of God पवित्र नाम ही आपको पवित्र कर सकते हैं बागी तो कोई जरिया नहीं है जिए कपड़े में मेल जमा हो तो साबुन चाहिए तो तुरंत साफ और उज्वल हो जाता है Sunlight साबुन हो एक दम उज्वल हो जाता है एसे ही आपको कोई ऐसा पवित्र परम शक्तिवान नाम चाहिए जा भावना को उज्वल करे हमारे और हमारी भावना उज्वल होगी तब ही हम सुखी होँगे ये कभी नहीं भूलना हम जितनी गंधी भावना के होँगे उतने ही हम दुख में होंगे, पूरी तरह, पेन, एंग्जाइटी, काम, क्रोध, मद, मोह, मत्सर, लाल, ये सब हमको सताएंगे, चारतों से घेरेंगे, ये छे दुश्मन कहां इनको, सडरी पूफ, ये सबसे बड़े दुश्मन है, हमारा पतन करने के लिए, हमको राश करने, हमारा हराश करने के लिए, हमको नरक तक लिए जाने के लिए, इनसे बचना चाहिए, यहाँ पर तीन गुणों का सत्रवे अध्याय में भगवान स्री कृष्ण ने बहुत बिशेज जोर दे करके अर्जिन को कहा है, बोला है, ग्यान उपदेश किया है, सर्धा के भी से में बतलाया, कि सर्धा जो इर्दे में होती है, सर्धा का उदय होता है नाबी के इंदर से, इर्दे में आकर कि इसका फूल खिलता है, सर्धा बलवती होती है, सरदा के बिना प्रेम उद्या नहीं होता पहले सरदा उद्या होती है सरदा में प्रेम रुपी फल पकते हैं सरदा ही नहीं है आपको बगवान के परती या किसी के परती तो प्रेम कैसे उद्या होगा पिर सरदा कैसे उद्या हो ये भी समझ लेना चाहिए क्योंकि सरद्धा उद्ध होने के लिए हमको तत्व ग्यान चाहिए तत्व ग्यान से हमारी भावना उज्वल होती है एक माँ अपने बेटे को पुत्र को चोटे बच्चों को बार बार नाम ले ले के पुकारती है तो उनके प्रती बहुत इसने है पैदा हो जाता है जन्म के समय ना रहा हो लेजिए बच्चा दो साल का, तीन साल का, चार साल का, आठ साल का डिवलप जैसे जैसे बढ़ता है ऐसे ही और अधिक प्रेम बढ़ता है माँ का, क्यों? क्योंकि वो बार बार उसके नाम ले लेके दिन में सौ बार पुकारती है अरे बेटे, अरे रामलाल, अरे कृशनलाल, अरे जो भी नाम रख दिया हो तो प्रेम उद्य होता है ऐसे कभी हम हरी को अब उनके नामों से पुकारते हैं तो हरी के प्रति हमारे इर्दे में प्रेम जागरी तो होता है, प्रेम जागरी तो होता है, तो फिर उनको जानने की कौशिश करते हैं, जानने की कौशिश करते हैं भगवान को, तो शास्त्रों को कंसल्ट करते हैं, ग्यान प्राप्त करते हैं, गुरु जी के चरणों में बै ग्यान का आत्मा का साक्षात्कार हो गया है बहुत साक्षात्कार हो गया है। ऐसे संतों के चरणों में जाके सर टेकते हैं कि हमको भी कुछ ग्यान मिले। उस ग्यान से सरद्धा पैदा होती है। फिर उन वैक्यों से प्रभु में सरद्धा पैदा होती है। परमेश्वर में सरद्धा पैदा होती है। वो तुझे ग्यान उपदेश करेगा। जिस ग्यान को प्राप्त करके तु मुझे जान लेगा। तो ग्यान से भगवान को जाना जाता है। शरद्धा पैदा होती है। सरद्धा से प्रेम के अंकुर निकलते हैं। प्रेम के फल पकते हैं। ब्रक्ष पड़े। बेल फैलते हैं। प्रेम लता प्रेम की बेल मीरा भाई जैसे गाती है अब तो प्रेम प्हल गई। अब तो बेल प्हल गई अनंद फल होई। मेरों तो गृधर गृपाल दूसरों न कोई। अभी तो गुरु को भी गुर्दर गुपाल के बीतर ही देख रही ही मीरा क्योंकि गुपाल के बीतर ही सब है सारे गुरु समाईत हैं ब्रह्मा बिश्णु समाईत हैं सारा बिश्व ब्रह्मान समाईत है इसलिए तो अद्वत कहें के बोला भगवान को कि सब कुछ तो उसके अंदर ही है, हम भी, आप भी, सारे पसूप, पंची, जल, तालाब, समुद्र, सब भवान के अंदर है, तो गुरुजी भी भवान के अंदर ही है, बार नी, मीरा कहती है कि, मेरो तो गिर्धर गोपाल, दूसरों न कोई, जाके सिर्पे मोर मुकुट, मेरो तो पती सोही, संतन ढिंग, बैठ, बैठ, लोकलाज खोई, संतन के बीच में जाकर मेरा नाच ने लगी, भवान की गुणगान करने लगी, तात मात भाई बंधू, आपनों ना कोई, मेरे तो गिर्धर गोपाल, दूसरों ना कोई, अस्वन जल सीच, सीच, अब तो छट पटाती है प्रवु से मिलने, बहुत वियोगिनी बन गई, भगवान के विरह में, भगवान से मिलने के लिए, मेरा का हिरदय छट पटाने लगा, तो छट पटाता है भगत मिलने को, तो प्रेम के आंसु मरते हैं मिलने के लिए कभी रुदन करता है कभी हसता है कभी कि महा भाव में चला जाता है मीरा भाई कहती है अस्वन जल सीच सीच प्रेम बेल बोई अब तो बेल फैल गई आनन्द फल होई मेरो तो गिर्धर गोपाल अरी मा मेरा तो गिर्धर गोपाल है और दूसरा कोई नहीं है भगवान की शरण में आएए भगवान के पवित्र नामों का जाप कीजिए ये शरण में आने का एक सीधा मार्ग है उन्हें कभी नहीं बिसा रहे बिसा रहे उठते बैठते सोते जागते नाते दोते खाते पीते चलते फिरते बच्चों को खिलाते कमाई करते कभी भगवान को नहीं बुलाईए बगवान आपके इर्दे में आपके प्रते एक छोटे से छोटे भाव को भी भगवान पकड़ते मालूम है उनको क्या विचार कर रहे हैं आपके कर्मों के विचारों के साक्षी है पूरे विश्व के साक्षी भगवान है आत्मा के अंदर वो विशेष्टा है जो परमात्मा के अंदर है परमीश्वर के अंदर है अंसरूप से जैसे सागर की बुष्ट में वो ही गुण तत्त्त्त है जो सागर के अंदर है जैसे सागर सौल्टी है ऐसे यो बुष्ट भी सौल्टी है तरल है आसे ही हम बगवान के ये अंश है आत्मा हैं इसलिए गुण धर्म आमारा और आमारी पेवर कॉंशेसनेस का बगवान से मिलता है एक दम लेन हम उस इस्तिति पर नहीं है हमां हम पेवरिटी को खोच चुके इसलिए अभी बगवान को भी पहचानते नहीं बगवान को तो दूर अपने आपको ही नहीं पहचानते और जीवन जीते हैं या तमोगुण में या रजोगुण में कोई-कोई संत सतोगुण में जीता है अपनी जीवन को कोई-कोई पुर्णात्मा सतोगुण में जीती है अपनी जीवन को नहीं सत्वगुण सुखकारी है इसलिए तो भगवान ने देखो यहां पर कितना सुन्दर इसलोकों में इतीनों गुणों का वर्णन किया है आहर का चैप्टर रखा भगवाने सत्रु अध्या के प्रारव में आहर भगवान ने क्यों रखा क्योंकि यह मनुष्य यह प्राणी यह पल्ची यह देवता यह देवियां यह ब्रह्मा बड़े-बड़े सभी आहर के ही रूप है यह साड़ा हमारा शरीर यह आहर का ही स्वरूप है जो जो आहर हमने किया खाया पिया वो इतो डेवलप हुआ है चाहे वो मा के गरव के अंदर कुछ आहर मिला हो यह भाराने पर इस्तन पान करके मिला हो या बड़े होने पर जैसा भी अन खाया हमने अन खाया, बेजटेबल्स खाई, फ्रूट खाई, दूद पिया, माखन, मलाई खाई, उसे से ये शरीर डवलप हुआ है तो प्रारम में टीचिंग देने वाली मा है, वो पहला गुरू है समाज का, ये शरीर का, बच्चे का, अपनी बच्चे का मा गुरू है जैसे जैसे माँ उसको खिलाती पिलाती है, बच्चा खाता है, पीता है, और बड़ा होता जाता है और उसकी भावना में वो जैसा भी खिलाती है, वैसा जड़ पकड़ लेता है, कि ये भोजन अच्चा है, मेरी माँ खिलाती है, इसमें दोश क्या है शुद्ध दूद है गाय का, पनीर है, मक्षन है, घी है, मिसरी है, गन्य का रस है, सुन्दर गेहों की रोटिया हैं, बासमती चावल हैं, खाखा के में शरीर खुश है, परसन्नो, तो जो शुद्धमा होती है वो सतोगुनी भोजन खुद भी करती है अपनी पती को भी करवाती है और अपनी बच्चों को भी करवाती है तो वो शरीर, उस परिवार के शरीर सतोगुन में प्रबल होते हैं उनके भावना में, मन मस्तिस्क में, बुद्धी में सतोगुन प्रबला वस्थाम होता है सतोगुन की परसंटेज हाई होती है बगी रजोगुन नीचे दबा रहता है, तमोगुन और भी बिल्कुल दब जाता है सतोगुन दबा देता है लिए जिन घरों में बच्चों को वाईल एंटी फूड खिलाते हैं बच्चवन से ही कैकड़े का सूप पिलाओ गव के बच्चड़े कटते हैं संसार में उचलते हुए खिलाओ कंचड़े बिच्चू खिलाओ, मक्खी मच्चर खिलाओ